vinesh phogat की जो आखिरी उम्मीद थी वो उम्मीद भी टूट गई है, क्योंकि Silver Medal मिलने वाला था और उसके लिए उन्होंने CAS में अपील की थी, लेकिन उस अपील को खारिज कर दिया है। अब इसका मतलब ये है कि उनको वो Silver Medal भी नहीं मिलेगा। आपको बता दें दोस्तों, स्टार रेसलर विनेश फोगाट को 100 ग्राम, जी हाँ 100 ग्राम वजन ज्यादा होने के कारण डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था। उसके बाद उन्होंने अपील दायर की थी। आपको बता दें कि पहले इस मामले में फैसला 13 अगस्त को आना था, लेकिन खबर आई थी कि फैसले की तारीख बढ़ाकर 16 अगस्त कर दी है, मगर अब इस फैसले का ऐलान उससे ठीक पहले ही हो गया है। Indian Olympic Association IOA president PT Usha ने भी इस मामले में निराशा जताई है और उन्होंने ये भी कहा कि ये फैसला सुनकर उन्हें काफ़ी, वो भी सरप्राइज हुई और इस फैसले के मायने हैं कि पेरिस ओलंपिक में अब भारत के सिर्फ 6 ही मेडल रहेंगे। इसमें एक सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जब ये डिस्क्वालीफाई हुई थी और पूरा मामला क्या था ये दोस्तों, पेरिस ओलंपिक के दौरान विनेश ने 6 अगस्त को लगातार 3 मुकाबले जीते थे और 50 केजी फ्री स्टाइल कुश्ती में फाइनल में प्रवेश किया था। लेकिन फाइनल मैच 7 अगस्त को होना था, उससे ठीक एक दिन पहले उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया क्योंकि उनका वजन ज़्यादा था। और जैसे ही वो डिस्क्वालीफाई हुई वहाँ पर कहीं ना कहीं निराशा हाथ लगी थी, लेकिन उनको जो वजन ज़्यादा था उसके चलते उन्होंने CAS में पिटीशन दायर की थी, लेकिन उसका जो फैसला था, जैसे मैंने आपको बताया, डेटें बदलती ही चली गई, कभी 13 कभी 16, लेकिन अब जो फैसला आया उस फैसले ने कहीं ना कहीं निराश किया और ना सिर्फ vinesh phogat को निराश किया बल्कि तमाम हिंदुस्तान में जो फैंस हैं उनको भी निराशा हाथ लगी, यानी कि भारत को करारा झटका लगा है, बड़ा झटका लगा है, क्योंकि जो सातवां मेडल आने वाला था अब वो मेडल नहीं आ पाएगा। आपको बता दें दोस्तों, फ्री स्टाइल कुश्ती के फाइनल में जब उन्होंने एंट्री की थी तो Silver Medal पक्का कर लिया था और गोल्ड मेडल मैच के लिए वो रात को होना था, लेकिन उसी दिन सुबह विनेश को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया क्योंकि मैच से पहले उनका वजन 100 ग्राम ज़्यादा था। अब जो उन्होंने अपील की थी लेकिन उस अपील को नामंजूर कर दिया था। हालांकि पहले उनकी ये मांग थी कि उन्हें गोल्ड मेडल मैच खेलने की अनुमति दी जाए, मगर नियमों का हवाला देते हुए उनकी ये मांग तुरंत ही नामंजूर कर दी थी। इसके बाद विनेश ने अपील ये की थी कि उन्हें इस इवेंट में Silver Medal दिया जाए, लेकिन वो भी अपील खारिज कर दी है। और कहीं ना कहीं पहलवान विनेश ने रेसलिंग से संन्यास भी ले लिया था और उन्होंने ऐलान कर दिया था। उन्होंने ये जानकारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दी थी और vinesh phogat ने कहा कि माँ कुश्ती मेरे से जीत गई और मैं हार गई, माफ़ करना, आपका सपना, मेरी हिम्मत सब टूट गई। आ, कहीं ना कहीं जिस तरीके से उन्होंने अलविदा कहा था कुश्ती को, लेकिन आपको बता दें vinesh phogat ने कॉमनवेल्थ गेम्स में लगातार 3 गोल्ड जीते हैं। उन्होंने ये गोल्ड 2014, 2018 और 2022 बर्मिंघम गेम्स में जीते थे। और इसके अलावा विनेश ने 2018 जकार्ता एशियन गेम्स में भी गोल्ड मेडल अपने नाम किए थे। लेकिन फिलहाल जैसे मैंने आपको बताया, जो फैसला आया ये हक में नहीं आया vinesh phogat के, और पीटी उषा जो आईओए की अध्यक्ष है उन्होंने भी इस फैसले पर निराशा व्यक्त की है और कहीं ना कहीं वो भी कह रही कि यार मैं सरप्राइज हुई थी ये फैसला देखकर, लेकिन क्या विनेश को Silver Medal मिलना चाहिए था, ये आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर हमें बताएं। और अभी तक अगर आपने न्यूज़ नेशन और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए।